कम लाउथ है योग फो extending माय यूटूब चैनल को का इस वीडियो में हम आपको बडली कॉलिज की जरनी का व्लॉग टू दिखाएंगे व्लॉग न में हमने बडली कॉलिज का छोटा सा पाड दिखाया था गाईस तो इस वीडियो में आपको बरेली कॉलेज की जरनी दिखाते हैं इस विलॉग 2 की स्टार्टिक हम बरेली कॉलेज के किलॉप टावर से करते हैं तो आईए फिर चलते हैं गाईज गाईज यह बरेली कॉलेज अंदर घंटागर के पास पहुच गया हूँ आप देख सकते हैं गंटागर मेरे पीचे है और यह कॉलेज के है इस देखने में बहुत ही खुब्सूरत देख रहा है गाईज आप लोग भी आए एद्मीशन नहीं आपको चल लगएगा आपको और मैं पहले आपको ग्राउंड देखा दूँ बरेली कॉलेज का उसके बाद देखा हूँगा कुछ और यह देख सकते हैं बरेली कॉलेज कितना खुब्सूरत देख रहा है देखने में अब चलते हैं गाईज बरेली कालीज के ग्राउंड तरफ ते देख सकते हैं भाई गाइस कितना बड़ा ग्राउंड है ओ गाईज देख सकते हैं कहां तक गया ग्राउंड गाईज पैस पूरा स्टेडियम में आप देख सकते हैं गाइस कितना बड़ा ग्राउंड है आपने कितना बड़ा ग्राउंड है बहुत अच्छा फील कर रहा हूं मैं यहां के देख सकते हैं आप और यह बरेली कॉलेज चस्ट मेरे पीछे है कॉलेज की बिल्डिंग तो देखनें बहुत कुब्सूरत लग रही है गाइस यह मैं ग्राउंड की तरफ से चलता हूं और थोड़ा सा और इंटरफेस देखाता हूं आपको बरेल कॉलिज का मैं पहले अपनी बाइक लिया हूं थोड़ा दूर खड़ी कर आया था पता नहीं था अंदर और भी डिपार्टमेंट से हैं और अंदर और बिल्डिंग से तो इसलिए पहले मैं अपनी बाइक लेके आता आप देख सकते हैं यह विल्डिंग है यहां पर समाझ चाहस्ता की क्लास बगरा होती है यह परेली कॉलिज का मैं इंटरेंस तो आपने देख लिया गाइस मैं यह गाड़ी लेके अपनी आ गया हूं यह मैंने भी आपको दिखाए था बरेली कॉलिज का इंटरफेस अब मै देखनें बहुत खुबसूरत है यहां पर भी एक चोटा सा गाड़न टाइप का है यहां पर बच्चे बगएर बैठ सकते हैं और रेस्ट कर सकते हैं देख सकते हैं अभी कुछ लोग बैठें और यह बरेली कॉलिज एक्जामिशन कंट्रोल रूम है जो अभी तो खेर फिल मुइंशन करोण आना है और यह हमारा बीकाउम अउनस का डेपार्टमेंट है दर कमरा नमबर 18 1920 में अभी को मा अनस डेपार्टमेंट है यह जरोवि नहीं है तो हम आपको आगे दिखाते हैं दोड़ा यह हमारा फैकल्टि आपकोमर रिस्टाफ रूम है यह भी कम अनस डे क्लासे से कॉमर्स स्टाफ रूम और यह सब कॉमर्स वा लोकली है कॉमर्स डिपार्टमेंट है चाहिए दिये सब कि देख सकते हैं यहां पर कितने क्लासे लगे हैं कि अब देखने बहुत ही खुब्सूरत दिख रहा है यह कॉलेज कि एक बार आके जरूर घूमें बरेली कॉलेज यह कॉमर्स डिपार्टमेंट है हमारा कि जो उपर नीचे दुनों तरफ क्लासे बने हैं यह जैस्ट ग्राउंड के बिलकुल सामने हैं कि देख सकते हैं गाइज आप काइज इस तृट देखा देता हूं कि कुझा है थैंसे माँ ओपर के क्लासे दिखा रहा है आपको देख सकते आपए और इस अजयों पर सांओ म क्लासे हैं देख सकते हैं गाइस कितने डेर क्लासे जाएं यहां पर और आपको थोड़ा सा और इंटरफेस दिखाता हूं बरेली कॉलिज का कET थोड़ा आने में लेट हो गया कॉलिज बंद हो गया कि दो इसवाеч से कुई अब कॉलिज में पर चैनके है उन लोगों से मिलवाता आपको आई आधो आई यह जलते हैं फिर कईand और जो मैंने आपको Commerce Department दिखाया था यह ग्राउंड के बिल्कु सामने है यह ग्राउंड का वो एरिया जहां पर आप बैठके मेच वगरा देख सकते हैं यह तो आप जानती होंगे ग्राउंड है पूरा ग्राउंड घूमते-घूमते मुझे इतनी देर हो गई अशल देख सकते हैं यह तो दीखने रहा होगा आपको ठीक से शवाइबर्फट्राइब से बिल्डिंग में जहां मैं बीचत्त्ते गया था और यह पीजी की लाइबरेरी है और एक्टिविटी रूम है यह अंदर अंदर से तो बहुत बड़ा एक बार मैं देखा था तो अब मैं आपको और चीज दिखाता हूं बरेली कॉलेज की बहुत बड़ा कॉलेज है गाईज घूमते घूमते आपको यहां पर श्याम हो जाए यह गेट तो काली वाडिम कुलता है और यह कंपनी गाटन साइट कुलता है देख सकते हैं गाईज यहां से अब अंदर आंगे तो एंजी सी का एक डेपार्टमेंट देखने को मिलेगा तो देखने बहुत सूर्द देख रहा है गाईज देख सकते हैं और उसके बाद मज़े करिए और पड़ते रहे हैं और आइस आप जब बरेली कोलिज के सेंट गेट से अंदर आएंगे तो आपको सबसे पहले यहां पर कंट्रोल रूम दिखेगा एक्जामिनेशन कंट्रोल रूम उससे पहले एंसीजी डिपार्टमेंट फिर कुपसूरत सी एक बिल्डि एक एंसीजी का ही है वो भी एक फिजीकल एजुकेशन डिपार्टमेंट ग्राउंड में ही मिलेगा आपको ग्राउंड के साइकंड साइड और यह बिल्डिंग देखने को मिलेगी अब मैं आपको थोड़ा सा और इंटरफेस दिखाता हूं पर एली कॉलिज का पर चलते है हैं इस से और यहांग पर सौमय विवे कानद जी की एक प्रतिमा बनाई गई है आप देखने में बहुत खुप्सूरत है कि देखिए गाइज कि इतनी खशुरत देख रही है सौने विवे कानन जी की 354 और यहांपर सामने कॉलिच के बिल्कुल एक कअधरन भी है जहां पर ट्राइब से आपको पसा कुछ पना हुआ है आप पता नहीं है राट फिराट अन्डर दिखाते हैं लेकिन 우리 आपको UX दिखाते हैं देख सकते हैं गाइज गार्डन का इलाका है यहां का इस्थम आपको ठीक से दिखा हुआ गाइज यहां पर दो प्रतिमाएं और बनी है गेट बंद होने की वजह से हम अंदर का आपको नहीं दिखा सकते हैं यहां पर एक लाइबरी भी है देपार्टमेंट अफ लाइबरेरी एंफॉरमेशन साइंस यह साइंस वालो की लाइबरेरी है देख सकते हैं आज तो खाय सब्बंद है वरना मैं आपको अंदर जाकि भी इसका इंटरफेस दिखाता यह हमारा एकोनॉमिक डिपार्टमेंट है चायद एकोनॉमिक डिपार्टमेंट है गाइज ही है डिपार्टमेंट अफ एकोनॉमिक्स बहुत कफूरत बनाए यह कॉलेज यह मैंने आपको पूरा बरेलिक और इसका टूर कराया आपको कैसा लगा टूर अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में